क्या आप जानते हैं बद्रिनाथ धाम पहले भगवान शिव जी का ध्यान स्थल था? इस कथा की शुरुवात होती है बद्रिनाथ मंदिर के समीब 500 मीटर की दूरी पर स्थित पवित्र स्थल जिसे लीला धुंगी के नाम से जाना जाता है एक समय की बात है जब भगवान शिव और माता पार्वती बद्रिनाथ मंदिर से कुछ दूर अलकननदा नदी के समीब विचरण कर रहे थे उन्हें वहाँ एक बहुत छोटा बालक मिला वो बालक बहुत सुंदर और मनमोहक था उस बालक को देख माता पार्वती जी के अंदर का वात सल्य जागा और वे नन्हें बालक को लेकर अपने आवास पर सुला कर विचरण के लिए चले गए जब भगवान शिव और माता पार्वती वापस लोटे तो आवास का द्वार अंदर से बंद था जब बहुत प्रेत्न के बाद द्वार खुला तो भगवान विश्णु अपने राजसी रूप में प्रकट हुए नारायन को यह स्थान अपने तप के लिए अत्याधिक प्रिय लगा तो उन्होंने स्थान को प्राप्त करने के लिए यह लीला रची और भगवान शिव और माता पारवती नील कंठ परवत को चले गए बद्रिनाथ धाम की यात्रा में आप इस पवित्र स्थान के दर्शन अवश्य करें